हेलो एवरीवन मैं Muskan Diwan. Welcome back in food is attendance आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल मेथी मलाई मटर की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। और वैसे भी सर्दियों का मौसम चल रहा है तो इस टाइम पे मेथी और मटर हमें बहुत ही ईजिली मिल जाता है। मेथी जो है मोस्टली लोग खाना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन अगर आप इसको मेरे तरीके से बनाएँगे तो ये बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। और इसमें आपको बाहर से कुछ ज़्यादा सामान लाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें हम क्रीम का यूज़ नहीं करने वाले हैं। बस जो नॉर्मल हमारे पास दूध की मलाई होती है, उसी का हम इसमें यूज़ करेंगे, जिससे आप भी इसे बहुत ही ईजिली बना पाएँगे। तो रेसिपी को पूरा जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, साथ ही आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में मैं एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल ले रही हूँ। आप घी या फिर तेल कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें हम ऐड करेंगे ये एक टुकड़ा दालचीनी का। साथ में ही एक मैंने बड़ी इलायची ली है और एक तेज पत्ता भी हम इसमें ऐड करेंगे। ये चार मीडियम साइज़ के प्याज मैंने यहाँ पे रफली काट कर ले लिए हैं। इनको आपको बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बाद में हमें इनको ग्राइंड करना है। ये चार से पाँच मैंने काजू लिए हैं, इससे हमारी सब्ज़ी में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और लगभग एक मिनट के लिए पका लेंगे, जिससे कि खड़े मसालों का फ्लेवर अच्छे से आ जाए। आप इसमें बड़ी इलायची की जगह हरी इलायची का भी यूज़ कर सकते हैं। प्याज हमारे थोड़े से पक गए हैं, लगभग एक मिनट के लिए हमने इनको पका लिया है। अब इसमें हम ये आधा कप पानी ऐड करेंगे। गिलास के हिसाब से आप आधा गिलास पानी ले सकते हैं। अब प्याज को और इन मसालों को हमें पानी में अच्छे से पकाना है। जब तक कि प्याज थोड़े सॉफ्ट ना हो जाए, तब तक हम इसको ऐसे ही कंटिन्यू पकाएँगे। तो मैं इसको एक प्लेट के साथ कवर कर देती हूँ और लगभग पाँच से सात मिनट के लिए हम इसको ऐसे ही मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। तो सात मिनट हो गए हैं इनको पकते हुए। आप देख सकते हैं प्याज हमारे थोड़े सॉफ्ट दिखने लग गए हैं। इसमें जो पानी था वो भी सारा सूख गया है। बस इतना ही हमें इसे पकाना है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं, क्योंकि हमें इसको अच्छे से ठंडा करना है। तो प्लेट में निकालने से ये जल्दी से ठंडा हो जाएगा, इसलिए इसको ऐसे थोड़ा सा फैला भी दें। अब मैंने यहाँ पे ये लगभग दो मुट्ठी मेथी ली है। इसको आपको अच्छे से धोकर काट लेना है। तो मैंने इसको पहले से ही अच्छे से धोकर काट लिया था।
अब सर्दियों का मौसम चल रहा है तो इस तरह की बिल्कुल फ्रेश मेथी आपको बहुत ही ईजिली मार्केट में मिल जाएगी। लेकिन अगर आप इसको गर्मियों में बना रहे हैं और उस टाइम पे आपको ये मेथी नहीं मिलती है तो आप इसकी जगह कसूरी मेथी का यूज़ कर सकते हैं। चार से पाँच चम्मच आपको कसूरी मेथी ले लेनी है और उसको लगभग दस मिनट के लिए पानी में भिगो देना है और उसके बाद उसको थोड़ा सा रोस्ट करके आप उसे यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ये फ्रेश मेथी का यूज़ करने से सब्ज़ी का और भी बढ़िया टेस्ट आएगा। अब एक पैन में हम एक चम्मच देसी घी ले लेंगे। आप इसकी जगह बटर का यूज़ कर सकते हैं। घी को हमें बिल्कुल अच्छे से गर्म करना है। तो ये घी हमारा बिल्कुल बढ़िया से गर्म हो गया है। अब हम इसमें वो मेथी ऐड करेंगे। और साथ में ही 500 ग्राम मैंने मटर ली थी तो उनमें से मेरे ये दाने निकले हैं, इनका मैं इसमें यूज़ करूँगी। इन दोनों चीज़ों को आपको घी में थोड़ी देर के लिए पकाना है। आप इसमें घी या फिर बटर का यूज़ करेंगे, तभी इसका ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है और मटर को हमें इतना पकाना है कि वो थोड़ा पक भी जाए और उसके पकने में थोड़ी सी कसर भी रह जाए और मेथी का कच्चापन भी अच्छे से निकल जाए। तो लगभग छः मिनट के लिए हमने इन दोनों चीज़ों को पका लिया है। बस इतना ही हमें इसे पकाना है। ये इतने में हमारे प्याज भी बिल्कुल अच्छे से ठंडे हो गए हैं। अब इसमें से हम ये खड़े मसाले निकाल देंगे, क्योंकि इनको हमें नहीं पीसना है। इनको अगर हम पीसेंगे तो इनका फ्लेवर ज़्यादा आता है। बस पकने के टाइम प्याज में जितना आ गया है, उतना फ्लेवर इनका काफ़ी है। अब इन प्याज को हमें ग्राइंड करना है तो इनको हम ग्राइंडिंग जार में डाल लेते हैं। अब इसका ढक्कन लगाकर हम इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। तो ये देखिए, बिल्कुल स्मूथ हमें इसका पेस्ट बनाकर तैयार करना है। जैसा मैंने इसका बनाया है, बिल्कुल वैसा ही आपको भी बनाना है। अब एक कढ़ाई में हम ये वन फोर कप ऑयल ले लेंगे। मैं यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। आप इसकी जगह सरसों के तेल का भी यूज़ कर सकते हैं। तेल के थोड़ा गर्म होने के बाद ये वन टीस्पून मैं इसमें जीरा ऐड कर रही हूँ। जीरा थोड़ा सा पकने के बाद ये सात से आठ कलियाँ लहसुन की, जिनको मैंने बिल्कुल बारीक चॉप करके ले लिया है। आधा इंच का अदरक का टुकड़ा कद्दूकस किया हुआ। चार से पाँच बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आपको जैसा तीखा पसंद है, आप वैसा रख सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को हमें तेल में थोड़ी देर के लिए पका लेना है। मतलब जब तक कि इनका कच्चापन ना निकल जाए और इनका फ्लेवर अच्छे से ना आ जाए। लहसुन को थोड़ा सा गोल्डन होने तक हम इसको पका लेंगे। तो लगभग दो मिनट हो गए हैं इसको पकते हुए। इतने में हमारे ये मसाले अच्छे से पक गए हैं। अब हम इसमें वो प्याज की प्योरी ऐड करेंगे।
अगर आप इसका कलर देख रहे हैं तो प्याज को हमने पानी में पकाया था। पानी में पकाने की वजह से उनका कलर थोड़ा सा पर्पल से लाइट हो गया था, इसलिए पीसने के बाद इनका कलर ऐसा आया है। पर इस सब्ज़ी के लिए हमें इसकी ऐसी ही प्योरी चाहिए थी। वैसे तो हमारे प्याज पहले से पके हुए हैं, क्योंकि हमने इनको पानी में पका लिया था। लेकिन अब दो मिनट के लिए हमने इनको तड़के में और पका लिया है, जिससे इनका टेस्ट और भी बढ़िया आएगा। अब हम इसमें ये दो टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे अच्छे से कलर के लिए। वन टीस्पून मैंने नमक लिया है, आप अपने स्वाद के अनुसार रख सकते हैं। वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर हम इसमें ऐड करेंगे। और ये वन टीस्पून मैंने धनिया पाउडर लिया है, इससे इसमें अच्छा टेस्ट आएगा। वन फोर टीस्पून काली मिर्च पाउडर और ये हाफ़ टी स्पून अमचूर पाउडर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। अब इन सभी मसालों को हमें अच्छे से मिक्स करना है और थोड़ी सी देर के लिए इनको पका लेना है। प्याज के बाद अगर आप ये सारे मसाले ऐड करेंगे तो इनका और भी बढ़िया टेस्ट आता है। आप भी इस ट्रिक को ज़रूर ट्राई करें। और कश्मीरी लाल मिर्च का भी इसमें बहुत ही बढ़िया सा कलर आ गया है। ये देखिए मसालों में से तेल बिल्कुल अलग हो गया है। इसका मतलब ये बढ़िया से पक गए हैं। अब मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर की प्योरी ले ली है। इसको हम इसमें डाल लेंगे। टमाटर की प्योरी को भी इसमें बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है। टमाटर का तो टेस्ट हर सब्ज़ी में अच्छा लगता है तो आप इसको बिल्कुल भी स्किप ना करें। इस सब्ज़ी में तो आप इसको ज़रूर डालें। वैसे आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, क्या पहले कभी आपने मेथी मलाई मटर खाया है? तो ये टमाटर भी हमने बिल्कुल बढ़िया से मिक्स कर लिए हैं। अब हम इसमें मटर और मेथी ऐड कर लेते हैं। इनको हमें सारे मसाले में बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है और इसको हमें चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से पकाना है। तो अभी तो हम इसको पकाएँगे, इसलिए थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। इसलिए मैं इसमें ये आधा कप पानी ऐड कर रही हूँ। आपको इसकी जैसी प्योरी रखनी है, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा पानी डाल सकते हैं। लेकिन जो हमें होटल्स में मिलती है, उसकी थोड़ी थिक और क्रीमी ग्रेवी होती है। तो मैं भी इसको बिल्कुल वैसा ही बनाने वाली हूँ। ये सारी चीज़ें हमारी बिल्कुल बढ़िया से मिक्स हो गई हैं। अब हम इसको एक उबाल आने तक पका लेते हैं। तो ये देखिए, सब्ज़ी में उबाल भी आना शुरू हो गया है। ज़्यादा देर के लिए हमें इसे नहीं पकाना है, क्योंकि मटर और मेथी हमारे पहले से ही पके हुए हैं। अब ये एक कटोरी मैंने यहाँ पे मलाई ली है, जो हमारे पास दूध की मलाई होती है, उसी को मैंने थोड़ा सा फेंट कर ले लिया है। फेंटने से ये बिल्कुल स्मूथ हो गई है। इसके लिए आपको कोई बाहर से क्रीम लाने की ज़रूरत नहीं है। मलाई का आप यूज़ करके देखें, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अगर चम्मच के हिसाब से मैं आपको बताऊँ तो ये चार से पाँच बड़े चम्मच मलाई है।
मलाई को हमें इस सब्ज़ी में बिल्कुल बढ़िया से मिक्स कर लेना है। मलाई से ही सब्ज़ी में बिल्कुल होटल वाला क्रीमी टेक्सचर और टेस्ट आ जाएगा। मलाई को मिक्स करने के बाद इस सब्ज़ी में हम एक उबाल और आने देंगे, जिससे हमारी मलाई का इसमें और भी बढ़िया टेस्ट आएगा और ये इसमें थोड़ी सी पक भी जाएगी। तो ये देखिए, सब्ज़ी में उबाल आना शुरू हो गया है। अब मैंने यहाँ पे थोड़ी सी कसूरी मेथी ली है, इसको हम इसमें डाल लेंगे। तो ये सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार है। अब हम इसको एक बर्तन में सर्व कर लेंगे। ये देखिए, देखने में इतनी क्रीमी और टेस्टी लग रही है। इसे देखकर कोई बता ही नहीं सकता कि आपने इस सब्ज़ी को घर पर बनाया है। आप इसको लंच में या फिर डिनर में तंदूरी रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगी। शायद आपको भी इसको देखते ही खाने का मन कर गया होगा, क्योंकि जितनी ये देखने में टेस्टी है, उससे भी कई गुना ये खाने में भी टेस्टी बनी है। तो आज की रेसिपी हमारी तैयार है। आप भी इसे ट्राई करें, इंजॉय करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और आप इसे कब ट्राई कर रहे हैं। और फ़ूड is attendance पर ऐसे ही अपनी अटेंडेंस देते रहें। अब मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you, bye bye.